हेलो गाईज, वेलकम टू दी वीजा टूटोरियल क्लासेज, मैं एर अजनीश कुमार सिंग, आप लोग का स्वागत करता हूँ मेरे इस यूटूब चैनल पे दोस्तो आज हम लोग डिसकर्ज करने जाएंगे, मैथेमेटिकल्स, ओपरेशन का पार्ट टू, यानि गणितिय संक्याएं, जो हम लोग के रिजिनिंग में एक से दो नमबर का हर एक साल हर एक एक एकजाम में पूछा जाता है इसके पहले मैंने इसका पार्ट वन अल्रेडी डिसकर्ज करखा है, जो आपको वीडियो के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप वहां से जाके वो पार्ट वन देख सकते हैं, और आज मैं डिसकर्ज करूंगा इसका पार्ट नमबर दो, और देखते हैं कि पार्ट नमबर operation के अंदर ही type 2 आता है उस type को आज हम लोग discuss करेंगे तो सबसे पहले मैं बता दूँ कि टाइप 2 क्या है balancing the equation सबसे पहले इसमें जो type 2 है इसे कहते है balancing the equation यानि हम लोग को क्या करना पड़ता है equation को balance करके चलना पड़ता है यानि equation जो है उसको हम लोग को क्या करना पड़ता है balance करना पड़ता है जो question एक आलक तरीके से दिया रहता है उसे हम लोग को balance करके उसको हम लोग को correct answer की तरफ ले dayamा होता है तो चलिए मैं आप लोग को आज प्ताता हूं कि कैसे balance condition को हम लोग solve कर सकते हैं तो सबसे पहले क्या करना है कि यह दिखा हुए जो टाइप टू है इसे हम लोग कहते हैं इसमें हम लोग को एक कोस्चन दिया है कि लिखा हुए 72-80-9-0 सबसे पहले मैं क्या करूंगा इसमें जीरो के लाने के लिए इसमें जो कंडिशन दी हुई है सबसे पहले माइनस करना है फिर प्लस करना है मैं एक बार करके देता हूं कि इसमें में पहले वाले कंडिशन को देखा कि मेरे को माइनस करना है तो मैंने कि 72-8-9-0 अगर मैं इससे solve गरूंगा तो क्या 0 की equal आएगा नहीं आएगा तो मेरे को फिर आप Whenever मैं क्या divide करके देखूँ तो इहां पर दो डिवाइड हो जाएगा यहां पर ग्लत हो जाएगा तो मैंने मैं ने देखा यह एक बार डिवाइड करो एक बार मााइनस करो यानि मैने जैसे 72 डिवाइड बाइड बाइड किया ठीक है 72 डिवाइड बाइड बाइड को डिवाइड करूंगा तो यह निससे 7-9 जाया 72 इकवल कि श्राइब के बराबर हो जाएगा इस कॉच्चन में मेरे को यह करना था इस कंडिक्शन को क्या करना था इसमें हम लोग को उस हिसाब कर ना कि हम लोग जो zero है जो zero के equal आजाए हमने पहला देखा कि हम minus करते हैं तो इसमें से minus करेंगा इन दोनों को add करेंगे तो zero के equal नहीं आएगा फिर इसमें भी divide करेंगे तो कोई रूल follow नहीं करेगा और इसमें अगर plus करते हैं यहां पर तो तो डिवाइड करेंगा यानि दोस्तों कहते हैं क्वेस्टन वाले को इसे ही सॉख करते हैं चलिए मैं इस टाइब की दो तिंग कोशन और डिसकर्स आप लोग को कर देता हूं यह यह हो जाएंगे इसका नेक्स्ट कोर्शन नेक्स्ट कोर्शन क्या रहा है यह भी सिम उसी टाइप पर है बैलेंस वहारे टाइप पर ही है कोशन हम लोगों को देखाना है और उसके बाद देखना ही कि जीरो के एक वार आ रहे इकने इसके पराबर नहीं आ रहा है इसका मतलब यह होगा उसके बाद क्या है यहां पर माइनस करूंगा तो बहुत करूंगा यहाँ पर देखेंगा यहां फीद वाइड है यानि दो वाड़ डिवाइड है यानि condition कॉन सा तीन नंबर फोलो करेगा क्यासे करेगा 24 divided by 6 divided by 12 equal to किसके बरावर करना है हमें 2 के बरावर करना है तो जब सबसे पहले क्या करूँगा मैं इसमें इसको भाग दूँगा तो कितना जागा इन दोनों को जैसे भाग देंगे कितना जागा टू टू टाइम जाएगा इन दोनों को सबसे पहले क्या करना है इसको भाग दीजिए इसमें चेशे चेशे बार में कट गया छे डिवाड़ेड़ वाइट यहां करना है इसमें भाग दे दिए छे दूनी बारा और बराबर तो यानि यह कंडिशन यानि हम लोग के पास जो क 24 जोविस चेभ बारा दिया था बराबर दिदिया बराबर में क्या तो कि तो लाना था तो हम 17 कंडिशन वा फोलो तो हमें नहीं आरव कर दे वा में इकवल हो गया तो यह सित यह टाइप था जिसे हम लोग बोलते हैं बैलेंस दा इक्वेशन अब इसके में नेक्स टाइप को आप लोग के सामने डिसकर्स कर देता हूं उसके बाद जैसे ही सारा चैप्टर खतम हो जाएगा में दो या तीन चैप्टरों को मिलाकर पूरा पूरा हम लोग को क्या करना है कोशन आरेंजमेंट करके लिया हूंगा जो गुरूबडी एंटैपीसि में कोशन पूछा गया है उन्हीं कोशन हो कमें आप लोग के सामने डिसकर्स करूंगा अब चलते हैं इसका टाइप नबर इसका नेक्स टाइप आता है याणि टाइप टाइप ठड का धोड कि इंटर दिया कि आस сравGI यहाँ पे करोगे क्या है मैंट है और का R का means क्या है plus है और V का means क्या है गुना है यानि multiply है और यह question दिया हुआ है कि 23R 16V 4P 2T 10 अब हम लोग को क्या करना है कि जो यह R है V है P है और T है इसके recording हम लोग को इसमें इसको put out करना है सबसे पहले क्या देखना है R जगा R की जगा हम लोग को क्या लेना है plus का लेना है तो मैं यहाँ पर solve करता हूं इसको 23R की जगा है plus मैंने प्लस का साइन दे दिया उसके बाद क्या है 16 के बाद क्या है भी का मतलब क्या है गुना है गुना किसमें करना है चार से करना है और पी का मतलब क्या है यहां पर डिवाइड के बाद क्या है टू है और यहां पर यहां पर टी का मतलब क्या है माइनस है माइनस का क्या हो 10 हो जाएगा दोस्तों मैंने क्या है यहां पर R था और R की जगह मैंने देखा कि क्या चीज का Sign दिया हूँ? получится का Sign दिया तो मैंने R की जगह plus का Sign दे दिया उसके बाद मैंने देखा यहां पर B है और B के सामने क्या जुट sino का साईन है multiply का sign देए उसके बाद मैंने देखा P की जगा क्या है P की जगा मैंने देखा और यहां पर Multiply की जगा मेरे को करना था और यहां पर municipalities की जो दी हुई है इनको सबसे भली बाती देखना होगा कि क्या है सबसे पहले क्या था यहां पर आर की जगा मैंने प्लस डाल दिया भी की जगा मुल्टिप्लाइड डाल दिया और टी की जगा मैंने सब्ट्रेक्शन यानि माइनस डाल दिया क्यों डाल दिया क्यों कि यहां पर B O D M A S यानि board mass board mass का नियम कहता है कि सबसे पहले bracket का काम हो उसके बाद off का काम हो अगर off नहीं है उसके बाद मेरे पास इसमें क्या है divided यानि two में मैं four से सबसे पहले क्या करूँगा तो जो संख्या जैसी है वैसे मैं लिख देता हूं इसमें जब divide करूँगा तो कितना जाएगा two आ जाएगा minus का क्या जाएगा मेरे पास ten आ जाएगा board mass के recording सबसे पहले हम लोग को कौन सा काम करना पड़ता है सबसे पहले इसमें bracket का काम करना पड़ता है अगर question में bracket नहीं दिया हो तो off का काम करना पड़ता है अगर off भी ना दिया हो तो हम लोग को सबसे उसके बाद क्या काम करना पड़ता है divide का काम करना पड़ता है जो इसमें था तो सबसे पहले मैंने इसको divide कर दिया उसके बाद यहाँ पर क्या चीज़ का सिंबल दियो है n4 क्या आता है multiply यानि इन दोनों कब हम लोगों क्या करना है multiply करना है यानि 23 प्लस में इसमें जब multiply करेंगे था 16 दोनी 32 माइनस का 10 ठीक है अब ये board mask के नियम से पहला condition हम लोगों को हो गया कि divide करना था मैंने divide कर दिया उसके बाद क्या था multiply करने को था मैंने में यहाँ पर multiply भी कर दिया अब उसके बाद क्या आता है addition करना है यानि इन दोनों को क्या करना है add करना है 5 और 3 दो 5 हो गया ये पचपन आगया पचपन माइनस क्या करना है 10 करना है अब लास्ट वावा जो बज जाता है उससे क्या करते है subtraction यानि घटा ये पचपन में से जब 10 जाएगा तो कितना जाएगा मेरे पास 45 ये 45 होगा हम लोग का पास क्या हो जाएगा मैंने divide का sign देखा तो यहां पर मैंने सबसे पहले क्या किया divide किया इस संख्या को मैने divide किया मेरे पास कितना हो गया जो जाśंक करने के बाद क्या होता है करने को क्या अएवा कर स्चार्ट का जो मैंने इन दोनों को इडिशन疍 भी कर दिया इसमें मैंने क्या किया आपका add किया इसमें मैंने आपका multiply किया इसमें आपका divide किया यही काम हम लोगों ने इस वाले question में किया इसे ही कहते हैं दोस्तो interchanging the symbol and number इसमें और भी बहुत सारे question आते हैं मैं आप लोग को question भी discuss कर देता हूँ ताकि आप लोग को कोई दिक्कत ना हो question देखते हैं next question कहा रहा है कि x को क्या बोला गया है plus बोला गया है y को क्या बोला गया है minus बोला गया है और z को क्या बोला गया है divide बोला गया है और p को क्या बोला गया है गुना बोला गया है यहां पर एक question दिया हुआ है 10p 2x 5y और 5 दिया हुआ है इसे हम लोग को क्या करना है कि यह जो question दिये हुए है इसे हम लोग को arrangement करना है सबसे पहले मैं क्या करूँगा यहां पर 10 लिखाए 10 लिख दूँगा पी की जगह देखें दोस्तों क्या देया है पी की जगह multiply देया है मैंने multiply का assign दे दिया 2 दे दिया उसके बाद देखें यहां पर क्या है x है x की जगह मेरे को क्या करना है add करना है और add किसमे 5 में करना है ठीक है वहाँ पर देखिए y है, y की जगा मेरे को क्या दिया है वह माइनस दिया है और 5 दिया हुआ है और question में यह जो z दिया हुआ है, इस वाले question में कहीं भी z का जिक्र नहीं किया गया है कि आपको z की जगा क्या रखना है, यहाँ पर पता चल गए कि z की जगा हम लोगो डिवाइड रखना है लेकिन क्या है कि question में कहीं z दिया ही नहीं है, तो उससे हम लोग को कोई tension लेनी की बात नहीं है जो दिया है, उससे हम लोगों को रख देना है, अगर मान के चलिए यहाँ पर z नहीं भी दिया है तो आप लोग z को ढूनने मत बट जाएगा कि z कहा है, z नहीं है तो question नहीं बनेगा नहीं दिया, देखिए फॉर को सब नहीं को कोन सा रू फोल करना है, बौड मास का रूल करना है और बौड मास के रूल का काम पहला है , ब्रेकेट Messiah नहीं है , जैसे हम लोगों ने चोड़ दिया है , ब्रेकेट को छोड़ दिया certains को आप भूल जाए उसके बाद क्या काम करना है multiply का काम करना है तो इन दोनों में सबसे पहले multiply कर दीजिए 20 आ गया plus 5 minus का 5 उसके बाद क्या काम आता है इसमें addition का काम आता है तो इन दोनों को add कर दीजिए कितना जाएगा 25 minus का 5 उसके बाद इसमें क्या काम आता है सब्ट्रेक्शन का तो सब्ट्रेक्ट कर दीजिए अंसर कितना जाएगा आप लोग के सामने बी सा जाएगा यानि ऑप्सान नमबर बी समझ में आ रहे हैं दोस्तों क्या हुआ इसमें जेड तो दिया गया था कोस्चन में बस बट क्या किया गया था यहां पर जो इसका फॉर्म दिया हुआ था इसमें जेड की कोई बात नहीं की गई थी लेकिन कोस्चन में हम लोग को दे दिया गया था कि जेड का मतलब हे था तो मैंने सब्सक्राइब करने के बाद क्या काम होता है एडिशन का होता है इन कि नहों को हमने क्या कर दिया करने के बाद सब्से लास्ट आधकर अगिन वहां मैंने इन दोनों को क्या कर दिया सब्ट्रेक्षन कर दिया तो हम लोग के पास जो इसका अंसर आगया है कि ट्wenनि आ ग्या तो आपसर अंपर बीहीं हमने देखा कि अपसर नंबर में क्या है 20 है यानि जो इसका correct answer हो जाएगा क्या हो जाएगा कोश्चन नमबर बी इसका correct answer हो जाएगा यानि इसका answer हो जाएगा हम लोगे पास क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा अब चलिए देखते हैं इसका next question कि वो उसको कैसे करना है इसका नेक्स एक और इसी में आता है इंटरचेंजिंग वाले में आता है इसका कोशन दिया हुआ है कि यदि एक आश्रय एक मैंने गुना से है एक आश्रय किसे है गुना से है और बी का आश्रय भाग से है और सी का आश्रय प्लस से है और बी का आश्रय माइनस से है तो इस व सबसे पहले क्या एक आसर यहकर सब्सें निया हूँ का मतलब क्या है यह ब्माइनस है सबसे पहले क्या करूंगा मैं इसको स्कूर्डिंग क्षेक और्orm करूंगा यानि एक जो दिया हुए एक जघा मेरे को क्या रखना है एक जघा मैंने देखा कि दिया हुआ है अब देखें यहां पर सी दिया हुआ है सी का मतलब क्या है प्लस है तो में यहां पर क्या करणा प्लस दीगा और क्या करंगा 24 दे दूँगा ठीक है उसके बाद यहां पर देखे B दिया हुआ B का मतलब क्या है घटाओ यानि भाग है B की जगा मैंने घटाओ का sign दे दिया यहां पर क्या है 12 है 12 के बाद मेरे को क्या दिया हुआ है D दिया हुआ है माइनस है तो मैंने यहाँ पर क्या कर दिया 9 कर दिया ठीक है मैंने क्या किया है यहाँ पर A दिया हुआ था तो A का मतलब क्या है गुना से है और C का मतलब क्या है प्लस है बी का मतलब क्या है भाग है और D का मतलब क्या है माइनस है इसको हम लोगों वो ने कोस्ट्टन के गौरडिक सजा दिया अब हम लोग को क्या पॉलो करना है बोड मास का नियां अब हम लोग को बोड मास की के नियंग को देखना है सबसे पहले ब्रेक atra और यहां पर उसके बाद क्या है ना जाएगा शेहीं की थैप k 정 Dad 9 आ जाएगा 12 में जब डिवाइड करेंगे 24 से तो मुझ पास कितना जाएगा तू आ जाएगा उसके बाद माइनस 9 होगया बोड मांस के नियम के बाद divide आ है उसके बाद क्या काम होता है multiply का काम होता है तो इन दोनों का करेंगे हम लोग multiply करेंगे 8 में 3 से multiply करें कितना जाएगा 24 आजाएगा plus 2 minus 1 अब multiply के बाद क्या काम होता है addition का तो इंदोनों का add कर दीजे कितना हो जाएगा 26 minus 9 लास्ट में जो काम बज जाता है हो क्या होता है subtraction का यानि 9 में से 26 में से 9 को minus करेंगे तो 9 में से 6 आजाएगा 7 आजाएगा हम लोग के पास कितना जाएगा नए नियाओ में इस से यहाँ पर आँ जाएगा आँ लोग का answer जोगा कि dangt और यहां पर यहां पर आजाएगा जो कितना होगा 17 है यानि हम लोग का एंसर और पंचर हो जाएगा सेवेंटी हो जाएगा यह कितना आगया 70 आगया तरह यानि जो इसका खरेट ऑन्सरों कितना होगा 17, 17 में हम लोग को क्या देखने को मिल रहा है, option number A में क्या है, 17 है, यानि board mask के recording, हम लोग का answer 17 आ गया, दोस्तों इसे ही कहते हैं, interchange the symbol and number, इसका एक और type है, trick base, इसका जो next type आएगा, उसे हम लोग कहेंगे trick base, उसको मैं आप लोग को next वीडियो में बताऊंगा, कि कैसे हम solve करना है, trick base, जो question आते हैं, उन लोगों को कैसे solve करना है, तो मिलते हैं दोस्तों next वीडियो में एक नई उर्जा, एक नई energy के साथ, और next वीडियो में मैं आप लोग को कराऊंगा, इसी का part number 3, यानि part number 3, 3 में हम लोग देखेंगे trick base question की कैसे trick base question, mathematicals operation के अंदर आते हैं, औ मेरे चैनल को subscribe करें, bell icon को press करें, और अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा share करें, ताकि वो लोग भी इस वीडियो का love उठा सकें, और जिन दोस्तों ने अभी तक unacademy भी मुझे follow नहीं किया है, तो मैरे वीडियो के description box में unacademy का भी link डाल रखा है, तो आप मुझे un math or reasoning करवा रहा हूं, वहाँ पे आप लोग को PDF प्रोवाइड हो जाएगी, जिससे आप लोग को बस आप वीडियो देखिए, और PDF वहाँ से arrangement करके, आप लोग direct उसका love उठा सकते हैं, यानि आप लोग को notes बनायने की कोई जरूरत नहीं होगी, क्यों आप वीडियो हैं कि सर मेरे को ये समझ में नहीं आ रहा है, जब तक के लिए thanks दोस्तों